नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। Class आपकी शुरू हो चुकी है। आज की इस क्लास में हम लोग देखेंगे डीएलएड की मैथ का अगला भाग। इसके पहले आप लोगों ने देख लिया है, है ना। तो आज हम देखेंगे द्विघात समीकरण के बारे में, जो हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा था और कुछ टॉपिक बचा था तो उसको क्लियर करेंगे। ठीक है, तो आगे चलें, ध्यान दीजिएगा। देखिए, द्विघात समीकरण होता क्या है। ऐसा समीकरण जिसमें अधिकतम घात दो होती है वो क्या कहलाता है, दो घात समीकरण कहलाता है, है ना। जैसे हमने लिखा x² plus 3x plus 1, ये एक द्विघात समीकरण है। अगर हमने लिखा x² plus 3 equal 5 या फिर यहाँ पर इक्वल 0 कर दिया, इस तरह से आप कुछ भी कर सकते हैं। ये दोनों द्विघात समीकरण है। ठीक है, सब कुछ क्लियर है ना। अगर कोई कंफ्यूजन है तो बता दीजिएगा। इसके अलावा आगे देखेंगे हम। देखिए, आज बिल्कुल क्लास की क्वालिटी अच्छी है। अगर आपको सही नहीं दिख रहा तो आप क्वालिटी चेंज कर लें, बिल्कुल आपको अच्छा दिखेगा। ठीक है, कैमरा बदल गया आपका। लाइव क्लास में क्वालिटी नहीं सही आती क्योंकि कुछ प्रॉब्लम है उसकी। ठीक है, वो भी जल्दी ही सही हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा। अब हम देखेंगे द्विघात समीकरण के प्रकार। ध्यान दीजिएगा, द्विघात समीकरण जो है वो कितना प्रकार का होता है, तो गौर से देखिएगा। द्विघात समीकरण जो है मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन? नंबर एक शुद्ध द्विघात समीकरण और नंबर दो मिश्र द्विघात समीकरण। ठीक है, तो शुद्ध और मिश्र क्या होता है इसके बारे में ध्यान दीजिएगा और गौर से समझिएगा। ठीक है, आवाज सही है ना? अगर आवाज में कुछ प्रॉब्लम होगी तो बता दीजिएगा। देखिए, शुद्ध द्विघात समीकरण वो होता है जिसमें घात जो है वो कितनी हो, दो घात हो। ठीक है, और उसके साथ में कोई एक घात का भी समीकरण आपके पास हो तो वो द्विघात समीकरण कहलाता है। समझ रहे हैं ना? ठीक है, आगे चलें। देखिए आगे देखते हैं, इसको सबको रख देते हैं भाई, क्योंकि यहाँ ऑफलाइन क्लास है, आज ऑनलाइन नहीं है, और सॉरी ऑफलाइन नहीं है, केवल ऑनलाइन है। मिश्र द्विघात समीकरण क्या होता है? ये मिश्र द्विघात समीकरण है जो हमने लिखा हुआ ऊपर, ध्यान दीजिएगा। अगर शुद्ध द्विघात समीकरण बोलेंगे तो x² plus 1 equal ये 0 या कुछ भी हो सकता है। ये शुद्ध द्विघात समीकरण है। अभी दोनों में हम आपको अंतर समझाएंगे। ये मिश्र द्विघात समीकरण है। देखिए, जब समीकरण में x की घात 2 हो और कोई भी घात वाला, मतलब उसमें पद ना हो, वेरिएबल ना हो, मतलब एक घात वाला पद ना हो, तब वो शुद्ध द्विघात समीकरण कहलाता है। अगर दो घात वाले जो पद है उसके साथ में कोई एक घात वाला पद भी है x की या y का, तो वो मिश्र द्विघात समीकरण कहलाता है। समझ गए ना? इस तरह का समीकरण क्या है? ये शुद्ध द्विघात समीकरण है। समझ गए? ये मिश्र द्विघात समीकरण है। अगर उसके साथ में कोई x वाला पद और भी जुड़ा है दो घात वाले के साथ, तो वो मिश्र द्विघात हो जाता है। अब आप लोग समझ गए तो हमें जल्दी से एक सवाल का जवाब दे दें सभी लोग। देखिए Class की क्वालिटी बिल्कुल चेंज कर लें, आपको HD quality दिखेगी। हमने आपसे प्रॉमिस किया था 1 फरवरी तक, लेकिन हमने उसके पहले ही क्वालिटी को बदल दिया ना, है ना। देखिए ये कौन सा समीकरण है, जल्दी से बताओ सभी लोग। x² plus 7x plus 1 equal ये 0 है। ये कौन सा समीकरण है, जल्दी से सभी लोग बताओ पहले। नंबर 1 शुद्ध द्विघात समीकरण और नंबर 2 मिश्र द्विघात समीकरण। जल्दी से सभी लोग बताओ कौन सा है ये, शुद्ध द्विघात है या फिर मिश्र द्विघात है? ऑप्शन नंबर ए या बी क्या होगा, जल्दी से कमेंट करते देर ना करें, कौन सा होगा सही। उसके बाद आगे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल गौर से देखिएगा, एकदम मस्त दिखेगा, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है, एकदम अच्छा दिखेगा, है ना। आगे चलें, ध्यान दीजिएगा। देखिए ये मिश्र द्विघात समीकरण होगा, ठीक है, बात क्लियर है, तो समझ गए होंगे आप लोग। आगे चलते हैं, चलिए अब आगे देखते हैं द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने की विधियां। जैसे आप जानते हैं द्विघात समीकरण होते हैं y² plus 3y plus 9 equal 0 या फिर y² plus 1 equal 5x, है ना। लेकिन एक वेरिएबल में देखेंगे पहले हम, दो वेरिएबल में नहीं। तो कैसे निकालते हैं, तीन विधियां होती हैं। पहले गुणनखंड विधि बाई फैक्टराइजेशन एंड पूर्ण वर्ग बनाकर, है ना, और अगला सूत्र द्वारा। इसमें सूत्र लगाते हैं श्रीधराचार्य वाला, और इसमें गुणनखंड करते हैं, और इसमें क्या करते हैं, संख्या को पूर्ण वर्ग बनाया जाता है। तो सबसे आसान विधि गुणनखंड विधि हम देखते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। तो इन दोनों विधियों को यहाँ से अभी हम विदा कर देते हैं, फिर अभी लेकर के आएंगे जब इनका काम लगेगा। एक समीकरण देखिएगा, समीकरण तो कई होते हैं, जैसे x² plus 7x और प्लस, ध्यान दीजिएगा, 10 इक्वल क्या है, 0। एक समीकरण ये हो गया। दूसरा समीकरण आपके सामने मैं लिख के दिखा देता हूं, ध्यान दीजिएगा। अगर ये है x² plus क्या 5x equal कितना है, 6 माइनस 6 है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। एक समीकरण ये हो गया। ये सब अलग अलग प्रकार के हैं ना, कैसे निकालेंगे, ये भी सिंपल है, इसमें कुछ भी नहीं करना है।
बीच वाले पद को क्या करना है, तोड़ना है। लेकिन उसके पहले एक काम करना है, इसके पहले जो भी गुणांक है, पहले तो आपको देखना है एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है। गुणांक जानते हैं क्या होता है? अगर यहां पर हमने लिखा 3x घाते 5, इसका मतलब x की घात 5 का गुणांक क्या है, 3 है। ठीक है, अगर यहां पर हमने लिखा 9x, इसमें x का गुणांक क्या है, 9 है। मतलब जो उस संख्या के बाद में, मतलब बगल में लिखा रहेगा चर पद के यानी वेरिएबल के बगल में, वो गुणांक होता है। तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है। कोई गिनती नहीं दिख रही ना, अगर कुछ नहीं होता तो 1 मानते हैं। क्या मानते हैं, 1। यहां पर क्या है, ये 1 है। ठीक है, मल्टीपल करेंगे, किसका करेंगे, जो एकदम लास्ट में होगा उसका। तो 10 में जब 10 का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, 10 ही आएगा ना, है ना, 10 आएगा। तो क्या करेंगे आप इसे, बस कुछ नहीं करेंगे। अगर गुणा करने पर वही पद आ रहा तो कुछ भी नहीं करेंगे, वैसे रहने देंगे। अभी हम आपको बताएंगे आगे अगर कुछ और होता है तो क्या करते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये क्लास लास्ट तक देखिएगा और अगली क्लास भी देखिएगा, तभी समझ में आएगा। और व्हाट्सएप नंबर 9793488448 पर कांटेक्ट करना नहीं भूलिएगा, नहीं तो फिर आपको सभी क्लास नहीं मिल सकती। ठीक है, आगे चलें। अब भाई कोई ऐसा दो गिनती बताइए, दो अंक जिसको गुणा कर दे तो 10 हो जाए और जोड़ दे तो 7 हो जाए। अगर हम जोड़ें 4 में 3 तो देखिए 7 तो हो गया, लेकिन अगर 4 और 3 का गुणा कर दें तो ये 12 हो जा रहा है। गुणा करने पर 10 आना चाहिए। ध्यान दीजिए, जल्दी से कमेंट करके बताओ सभी लोग कितना आएगा। ये गड़बड़ है, 4 और 3 नहीं हो सकता। एक और, अगर 7 को हम क्या करें, 7 को क्या करें, 1 में गुणा कर दें तो 7 हो जाएगा, है ना। लेकिन अगर 7 को 1 में गुणा करने पे तो हो रहा है, 7 को 1 जोड़ने में 8 हो जा रहा है। जोड़ने पर 7 आए, गुणा करने पर 10 आए, जोड़ने पर बीच वाला पद आए और गुणा करने पर लास्ट वाला पद आए। हम आपको इतना क्यों झलवा रहे हैं, इतना इसलिए झलवा रहे हैं जिससे आपको समझ में आ जाए। ठीक है, और देखिएगा जोड़ने पर तो 7 और भी आ सकता है। कब, 5 में 2 जोड़ दो भाई, 5 2 7, और 5 का 2 में गुणा कर दो तो 5 गुना 10 मिल गया। बस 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 मिल गया। गुणा करने पर 10 लाना था, जोड़ने पर 7 लाना था, इसका मतलब 5 और क्या होगा, 2 होगा। तो अब आप क्या करेंगे, 7x की जगह पर रखेंगे, क्या रखेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस, केवल 7 की जगह पर आप रखेंगे, बस क्या रखेंगे, 5 प्लस 2, समझ गए। और फिर बगल में x है उसको ऐसे लिख लेते हैं, फिर प्लस ये 10 था 10 लिख लिया, बराबर 0 का 0 लिख दिया, बस हो गई सारी कहानी, इतना ही थी। अब क्या करना है, गुणा कर लो भाई, एक्स स्क्वायर प्लस 5 का x में गुणा हुआ तो ये 5x, 2 का x में गुणा हुआ तो 2x। वितरण या बंटन नियम होता है ना, पढ़ा था।
प्लस 10 इक्वल 0। अब कॉमन ले लेंगे इसमें दोनों में और इसमें दोनों में। कॉमन जानते हैं, हिंदी में उभयनिष्ठ बोलते हैं। इसमें x common हो जाएगा, x plus 5 बचेगा, इसमें 2 कॉमन हो जाएगा, x plus 5 बचेगा, और इस तरह से x plus 5 और x plus 2 होगा। समझ गए ना? ये आया x plus 5 और x plus 2। But अभी ऐसे कहानी नहीं बननी है। यहाँ पर ये 0 जा रहा था ना, हर जगह 0 हो रहा था ना, तो क्या करेंगे, ये 0 लगाते चलो भाई, ये 0 लगाते चलो, बराबर 0 है ना। उसको बाद में देखते हैं समीकरण, पहले इसको क्लियर करते हैं। X plus 5 x plus 2 equal 0 आ गया। अब क्या करेंगे, एक एक को 0 के बराबर कर लो भाई, तो x plus 5 बराबर 0, तो x बराबर कितना आएगा, -5, और x plus 2 बराबर 0, तो x बराबर -2। इस तरह से समीकरण के दो मूल -5 और -2 आ गए। ध्यान दीजिएगा, जितना घात का समीकरण होगा उस समीकरण के उतने ही मूल होंगे। अगर एक घात का समीकरण है तो उस समीकरण का मात्र एक मूल होगा, अगर दो घात का समीकरण है तो दो मूल होगा, तीन घात का समीकरण है तो तीन मूल होगा। समझ गए ना? जिसकी जितनी पावर होगी उतना ही तो बोलेगा ना। लेकिन आजकल इस जमाने में कुछ और ही ज्यादा लोग हो गए है ना। देखिए आगे चलें, अगर एक घात का समीकरण है तो उसके एक मूल होगा। कैसे? हमने लिखा x plus 1 equal 0, ये एक घात का समीकरण है ना, इसमें एक मूल होगा, क्या होगा, x equal -1, बस हो गया। बात समझ गए ना, क्लियर है ना? तो अब ये तो थी गुणनखंड विधि भाई। एक सवाल आप लोग जल्दी से आंसर बता दें, फिर हम आगे चलते हैं। ध्यान दीजिएगा, गुणनखंड विधि, इसमें ये समीकरण है आपके सामने जो है, ये फैक्टर मेथड है, x square plus 9x plus 14 equal 0। जल्दी से बता दो सभी लोग कितना आएगा, जल्दी से, कोई भी देर नहीं करेगा। ऑप्शन आपके सामने है। समीकरण इसके दो मूल कौन कौन से होंगे, x बराबर इसके दो मूल होंगे, कौन कौन से होंगे, पहला है -7 और -2 होगा, दूसरा है +7 और -2 होगा, तीसरा है +7 और +2 होगा, और चौथा ऑप्शन इसमें एक और है ना, वो क्या है, वो कुछ और ही है, 9 और 2 होगा। दो मूल कौन कौन से होंगे जल्दी से कमेंट करके बता दो भाई, फिर आगे बढ़ते हैं। समझ में आ रही ना बात? बिल्कुल मस्त क्लास होगी, अब टेंशन नहीं लीजिएगा।
सब समझ में आ रहा है ना? आगे चलें, ध्यान दीजिएगा। देखिए इसके दो मूल कौन कौन से हो सकते हैं, हमें इससे कोई मतलब नहीं जो दिया है, हम हल करेंगे पहले। वैसे तो सिंपल में देख लीजिए कि 9 को दो भाग में तोड़ना है, गुणा करें तो 14 आए, जोड़े तो 9 आए, तो 7 2 9 7 दूना 14, तो क्या हो जाएगा, हल कर लो भाई, एक्स स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा 7x plus 2x plus 14 equal 0। हमने थोड़ा एक लाइन शार्ट कर दिया है जो आप लोगों को दिमाग के ऊपर जा रहा होगा। कैसे किया हमने, यही एक लाइन शार्ट कर दिया, हमें इतना करना था, एक्स स्क्वायर और प्लस 7 प्लस 2 एक्स प्लस 14 इक्वल 0, है ना, यही तो नहीं किया। एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में 7x 7 plus 2 into x plus 14, समझ में आया? हमने क्या किया था, x का 7 में गुणा कर दिया तो 7x, x का 2 में गुणा कर दिया तो 2x, एक लाइन छोटा हो गया। इसमें दोनों में कॉमन ले लेते हैं, तो x common लेंगे तो x plus 7 बचेगा, इन दोनों में भी तो एक कॉमन होगा ना, x होगा नो, क्योंकि उसमें x नहीं 14 में, तो यहाँ पे 2 कॉमन लेंगे प्लस 2। ध्यान दें जो चिन्ह यहाँ होता है वही चिन्ह यहाँ लगाते हैं। जब 2 कॉमन लेंगे तो 2 प्लस क्या बचेगा, सही है गलत है? क्यों, जब हम 2 कॉमन लेंगे तो 2 कहां से बचेगा, x है ना तो x बचेगा ना, तो क्या हो जाएगा x plus 7। अब ये क्या होगा x plus 7 और x plus 2 equal 0 equal 0। जब x plus 7 बराबर 0 करेंगे तो x का मान माइनस 7 आएगा, x plus 2 बराबर 0 करेंगे तो x का मान माइनस 2 आएगा। इस तरह से आपके दो मूल जो होंगे ऑप्शन नंबर ए सही होगा। समझ गए ना? ये चीज आप लोग बहुत अच्छे से दिमाग में बैठा लें। आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे, इसके आगे अगली क्लास में पढ़ेंगे। आप लोगों को एक सवाल दे रहे हैं, इसको करके सभी लोग आइएगा, तब जानेंगे कि आप लोग पढ़ते भी हैं। x square plus 13x plus 26, इसके दो मूल क्या क्या होंगे, एक्स स्क्वायर माइनस 9x और प्लस 14। ध्यान दीजिएगा चिन्ह बदला हुआ है, नहीं तो वही तुक्का मार दे पहले वाला, चीटिंग नहीं करना बाबू। ए स्क्वायर प्लस 3a और प्लस 2 इक्वल 0 इक्वल 0 इक्वल 0। इन समीकरणों के मूल निकालना है आपको, और सभी लोग निकाल करके बताएंगे कितना आएगा इसका मूल, ठीक है। आप लोग इस क्लास को देखिए, इसके बाद हमारी कोशिश होगी आज रात्रि में ही हम आपको एक क्लास और देंगे जो कि लाइव होगी। मित्रों इंटरनेट कनेक्शन काफी प्रॉब्लम कर रहा है प्रयागराज आपके यूपी में, इसकी वजह से आपकी लाइव क्लास में प्रॉब्लम आ रही है, वरना हमारी कोशिश रहती 24 घंटे में कभी भी अगर क्लास हो सके तो चलेगी। जैसे आपने देखा कैमरा की क्वालिटी हमने चेंज कर दिया है ना, बस हमारी कोशिश 24 घंटे यही है कि जल्दी से जल्दी आपको अच्छी से अच्छी सुविधा मिले, क्योंकि जो 40 से 50 हजार लोग हमें Subscribe किए हैं और लाखों लोगों ने लाइक किया है, उन लोगों का प्यार और विश्वास डिगने ना पाए, अडिग रहे, है ना। और ये रहेगा, हमारी पूरी उम्मीद है आप लोग इसी तरह से बने रहेंगे और हम बिल्कुल सब कुछ लगा रहे हैं केवल आपके लिए, बस, और कोई दूसरा टारगेट नहीं, नो नौकरी नो टारगेट, बस ओनली ऑनलाइन, ठीक है। Thank you आप सभी को, इसी तरह से बने रहिएगा और अपने मित्रों में जरूर शेयर करिएगा इस क्लास को, ठीक है ना। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।